पता है मुझे क्या बुरा लगता है? जब कुछ लोग चीन पे इतना मोहित हो जाएं कि वह भारत को नीचा दिखाने से भी नहीं हिचके। जब पांडा को गले लगाने वाले चाइना हॉक्स बनने का प्रयास करें तो वो हास्यास्पद है, क्योंकि उड़ेंगे तो वैसे भी नहीं। इतनी शालीनता से अपने विरोधी को धो देना कोई एस जयशंकर से सीखे। नमस्कार, टीएफआई पर आपका हार्दिक स्वागत है और मैं प्रत्यूष माधव आपको अवगत कराऊंगा कि कैसे एक ही भाषण में एस जयशंकर ने राहुल गांधी को कूटनीति पर पाठ पढ़ाया और कैसे अमेरिका प्रशासन को भी उन्हें हल्के में न लेने का सुझाव दिया। तो आइए अविलंब आरंभ करते हैं। हाल ही में India Today द्वारा आयोजित सम्मेलन में भाग लेने गए विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने कई विषयों पर अपने विचार साझा किए। सबको इतना पता था कि जयशंकर एनडीए सरकार का पक्ष रखने आए हैं, पर वे वामपंथियों समेत भारत का अहित चाहने वालों पर कितने आक्रामक होंगे इसका लेश मात्र भी किसी को अंदाजा नहीं था। सर्वप्रथम उन्होंने चीन पर आक्रामक रूप अपनाते हुए कहा कि दोनों देशों के बीच आपसी संबंध चुनौतीपूर्ण स्थिति में है। उन्होंने चीन को फटकार लगाते हुए कहा कि समझौता का उल्लंघन करके कोई यह नहीं दिखा सकता कि सब कुछ सामान्य है। पहले जो समझौता हुए उनका चीन ने उल्लंघन किया। भारत साफ कर चुका है कि किसी भी प्रकार के समझौते का उल्लंघन नहीं सहा जाएगा। अगर कोई व्यक्ति विरोध के नाम पर अनर्गल प्रलाप करे और भारत की अखंडता पर प्रश्न चिन्ह लगा दे तो आप उसे कैसे देखोगे? ऐसे व्यक्ति को तो लोग अधिकतम हेय दृष्टि से देखेंगे या फिर उतनी ही आक्रामकता से उसे धुलाई करेंगे। परंतु जयशंकर ने India Today Conclave में बताया कि बिना किसी उग्र शब्द का प्रयोग करते हुए विरोधी की पोल कैसे खोलते हैं। इन दिनों किस प्रकार से राहुल गांधी अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत की बुराई कर रहे हैं, ये किसी से छुपा नहीं। इसी पर टिप्पणी करते हुए एस जयशंकर बोले, भारत का नागरिक होते हुए मुझे दुख होता है जब कोई चीन की ओर लार टपकाते हुए भारत को कमतर आके। जब राहुल गांधी के चीन से भारत के डरने पर उनसे प्रश्न पूछा गया तो उन्होंने स्पष्ट बोला, राहुल गांधी चीन के उत्पादन क्षमता को लेकर बड़ा ही बढ़ा चढ़ाकर प्रशंसा करते हैं और उसी सांस में बोलते हैं कि भारत का मेक इन इंडिया किसी काम का नहीं। ठीक है, देश के विषय पर सबके मत समान नहीं हो सकते, परंतु इसका अर्थ ये तो नहीं कि आप देशवासियों का मनोबल ही तोड़ने में जुट जाए। ये अधिकार राहुल गांधी को किसने दिया है? परंतु जयशंकर उतने पर न रुके। जब नागरिकता संशोधन कानून को लेकर एरिक गारसेटी के बयान पर सवाल पूछा गया, इसके जवाब में विदेश मंत्री ने कहा कि नागरिकता के लिए दुनिया के अलग-अलग देशों में अलग-अलग मापदंड है। यदि यूरोप को देखा जाए तो वहां जर्मनी के लोगों को आसानी से नागरिकता मिल जाती है। इसके अतिरिक्त एस जयशंकर ने यह भी कहा, अगर कोई पाकिस्तान में रहने वाला हिंदू है और वहां उसका उत्पीड़न किया गया है, ऐसी स्थिति में भारत ही आएगा और कहाँ जाएगा।
यह एक ऐसी सच्चाई है जिसे हर कोई जानता है। उन्होंने आगे कहा, एरिक गारसेटी को यहाँ आने दीजिए, उन्हें प्यार से समझा देंगे। परंतु एरिक गारसेटी है कौन? ये हाल में ही नियुक्त अमेरिकी राजदूत हैं जो भारत में स्थित अमेरिका दूतावास का कार्यभार संभालेंगे। एरिक को अमेरिका राष्ट्रपति जो बाइडन का बेहद करीबी और वफादार माना जाता है। साल 2013 में लॉस एंजल्स के मेयर चुने गए थे। इसके बाद लगातार 9 साल तक वहां मेयर रहे। लॉस एंजल्स को 2028 के ओलंपिक शहर के रूप में चुने जाने में इनकी अहम भूमिका मानी जाती है। बताते चले, इनके ऊपर यौन उत्पीड़न के आरोपित पर सही तरीके से कार्रवाई न करने तथा मेयर रहते हुए भ्रष्टाचार करने के भी आरोप लग चुके हैं। इतना ही नहीं, साल 2021 में एरिक ने अमेरिकी संसद को संबोधित करते हुए कहा था कि यदि उन्हें भारत में राजदूत नियुक्त किया जाता है तो नागरिकता संशोधन कानून को लेकर कथित मानव अधिकारों के मुद्दों को उठाएंगे। ऐसे में सुब्रमण्यम जयशंकर ने एक ही तीर में दो निशाने साधे हैं और ये कहना गलत नहीं होगा कि दोनों ही व्यक्ति, चाहे राहुल हो या एरिक, जयशंकर के साधे गए निशाने से हुई पीड़ा चाह कर भी व्यक्त नहीं कर पाएंगे। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अवश्य साझा करें। बहुत बहुत धन्यवाद।